सुक्देव सिंग गोगा मेडी हत्याकांड पूरे राजस्थान में बंद और विरोध प्रदशन जगे जगे राजपूत समाज और सर समाज का विरोध प्रदशन राजपूत कर्णी सेना के राश्ट्री अध्यक्स सुक्देव सिंगोगामेडी हत्यकान के विरोध में पूरे प्रदेश में विरोध परदर्शन हो रहा है जैपूर में बंद और विरोध परदर्शन राजदानी जैपुर में दिन दहारे सुकदेव सिंग गोगामेडी की हत्या होने से ज्यादा आक्रोश देखा जा रहा है जैपुर में चोड़ा रास्ता, छोटी चोपड, त्रिपोलिया बाजार, बड़ी चोपड, जोहरी बाजार, महेश नगर, गूजर की थड़ी समेट शहर के तमाम इलाकों में बंद का असर देखा जा रहा है सर्व समाज और राजपूर समाज के लोग विरोध प्रदशन करते हुए बंद करवाते देखे गए वहीं भाजपा नेता राजंदर राठोण ने इस मामले में केंदर सरकार से एनाईय की जाच की मांग की है पिछले पांच परसों में अनगनित ऐसी हक्त्याएं हैं जो जूनियोजित तरीके से गैगेश्ट्रों ने की रंगदारियां हसूल करने का एक अनवर सिल्षला जारी रहा पुलिस का इकबाल इतना तूटा कि पुलिस राजिस्तान की विधान सभा में गुद मानना पड़ा सरकार को कि उनके कारेकाल में तीन हजार बार अलग-अलग जगह पिलिस की पिटाई हुई ये पूरा मामला मेरी मांग है कि अनाईय इसकी जाच करें और जो मांग पत्र उन्होंने दिया है आज राजदानी सहित सब जगह पर लोग सड़कों बूत्रे में है उन मांग पत्रों के अंसार मौजा दें नोकरी दें और उसके साथ साथ पूरे मामले को रखेंदर सरकार के ग्राह मंत्री जी को भी पत्र लिखूँगा कि अनाईय इसको टेक अप करें बांगो को लेकर हम लोग संगर्ज जारी रखेंगे हैं हमारा भाई गया है और निश्चित तोर पे हमारा भाई सुकदेर सिंगो का मेड़ी वो हिंदुस्तान का सेरता आज राजिस्तान बंद है पूरा राजिस्तान एक मुस्त बंद है और पूरे हिंदुस्तान के अंदर अनेकों नेक राज्यों में ग्यापन सोपेज आ रहे हैं। सर्व समाज की विविन संगटनों की और से कलेक्टरी चोराय पर धना देकर इस गटना की निंदा की गई। तावर में दुकान खुली देखकर कारकरतों ने तोड फोड भी कर डाली वहीं गांधी थिराये पर टायर जलाकर प्रदर्शन किया। बरतपुर में परदर्शन बरतपुर में भी सुकदेव सिंग गोगामेडी की हत्या के विरोध में बंद सफल रहा। आपको बता दे कि 14 मार्स 2023 को ही सुकदेव सिंग गोगामेडी को मारने की दमकी का एक इंपुट राजस्तान पुलिस को पंजाब से मिला था। डेकिन फिर भी राजस्तान पुलिस हाथ पर हाथ दरे बैठे रही और पास दिसंबर को सुकदेव सिंग गोगामेडी की गोली मार कर हत्या कर दी गई। पुलिस राजस्तान की अलग-अलग जेलों में बंद रोहित कोदारा के गुर्गों से भी पुस्ताच कर रही है। उन्हें यकीन है कि जेल से इन बदमाशों के बारे में कुछ सुराग जरूर मिलेगा। इसके अलावा हत्या, रंगदारी और दमकी के आरोप में जेल में बंद अपरादियों से भी इन शूटरों के बारे में पुस्ताच की जा रही है। खासकबर.com के लिए ब्यूरो रिपोर्ट